हेलो दोस्तो वेलकम बैक गुड इविनिंग तो इस्टुडेंट्स आप सभी दोस्त भाई भन का मैं राजे स्यादो स्वागत करता हूं आप सभी लोग के अपने इस यूटूब चैनल टार्गेड विथ राजवे तो दोस्तो जैसा कि आप सोच रहे होंगे कि सर आज विडियों क्यों चला रहे हैं तो भाईया मेरे हम आपको बता दे कि हर बार की तरह मौसम आई होप की आपको अच्छे से सब कुछ दिख रहा है है ना जी मौसम को देखते हुए हमारे आप फिर वहीं लाइट वाली प्रा आज की इस विडियों में मैं आप लोग को जो टेंस नमबर एट जिसका नाम है फ्यूचर परफेक्ट कलके वीडियों मैंने आपको पाश परफेक्ट और फ्यूचर इंडिफिनिट इन दो 8 के मैंने आपको पैसिव रहे हैं है ना जी और आज हमारा बचा कौन सा है फ्यू एक्जाम्पल्स करने वाले हैं तो जितने भी लोग हमारे साथ लाइब चुछन में जुड़ गए हैं आप सभी लोगों का most welcome है बहुत-बहुत स्वागत है तो हमारे साथ देखिए आसीप जुड़े हैं आसीप आपका बेटा बहुत-बहुत स्वागत है और सौर्य आपका आप बेटा बेटा गुड़े विल्कम है सार हमारे साथ आप जुड़े हो चलिए जी ऐसे हमारे बहुत से दोस्त जुड़े हैं विडियों चल रहा है लाइब में तो हम है नहीं लेकिन मेरे रेगुलर जो भी शुड़ेंस जुड़ते हैं न जी तो मुझे पता है इसलिए आपकी मैंने आपका मोशल कम किया है जो भी नवैंने आ रहा हैना आप सभी लोग क्रहा है और आपके सभी कमेंट्स मैं बराबर रिट कर रहा हूं आप टेशन मत लीजिए गा ओक değil और आप देख भी रहा होंगे कि मैं आप लोग को बराबर जो है welcome good evening send कर रहा हूं ठीक है तो चलिए हम लोग रूल की बात करते हैं और रूल मैंने लिखा है कि इस टेंस के पैसी वाइस कौन सा टेंस future perfect आप इसके अस्तान पर future perfect भी लिए सकते हैं कि future परफेक्ट टेंस के पैसी वाइस बनाते समय आई तथा वी है ना जी सब्जक्ट जो हमारा आई और वी होता है न इसके साथ हम helping वर शैल है बीन लगाएंगे ओके आई और वी के साथ जब भी हम बात करेंगे helping वर तो चैल है बीन और आई वी को छोड़कर अन्य सभी के साथ केवल आई और वी को ध्यान रखिएगा अन्य आई वी को छोड़कर कुछ भी आएगा ना जी सभी के साथ विल है बीन का प्रयोक का दीजिए और वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा दीजिए तो आई होप कि आप नोट कर रहे होंगे अगर नोट नहीं भी कर रहे होंगे न जी तो फटा पट इसका स्क्रीन सॉट आप ले लिजे आराम से बैट कर आप नोट करते रहिएगा और मुझ मुझे वाट्सअप जो है आप प्लीज मुझे वाट्सअप पर आप मुझे जो भी नोट साब बना रहे हैं प्लीज सेंड करते रहिएगा और मैं आप लोग को जो भी नए दोस्त हमारे साज जुड रहे हैं पहली बार तो मैं आप लोग को बता दूं कि मेरा वाट्सअप नम्मर जो है 7275173306 ओके जी ये नम्मर है आप प्लीज मुझे इस नम्मर पर जो है अपने जो भी नोट्स तयार कर रहे हैं आप सेंड कर सकते हैं कुछ भी क्वाईरी हो आप पूछिएगा जोरू चलिए अब हम आपको जो है अफर्मेटीव का इस्टक्चर पहले बताते हैं और नोट करते हुए चलिएगा अफर्मेटीव का इस्टक्चर ओके जी और इस्टक्चर हमारा क्या है अब फ़र मेटिव का इस्ट्रक्चर क्या है जी तो इस्ट्रक्चर ये रहा अबजेक्ट विल या सैल इसके बाद हम हैब बीन को एक साथ लिखेंगे हैब बीन थर्ड फॉर्म अदर बाई योर सब्जेक्ट ठीक है जी इस्ट्रक्चर आपके सामने है विल हैब दे विल हैब एविजड अस दे विल हैब एविजड अस देखें जितने लोग जूड़े हैं लाइब में फटा फटा आप सभी लोग आइंसर बताने का प्रयास कीजिए आदित्य जी सोनु जी पुछकी बटा आपका अनिता मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है गुड़े विणिंग है चलिए हमारे साथ जितने भी दोस जूड़ रहे हैं जी देखिए आज हम लाइब में तो है नई वीडियों है लेकिन फिर भी जितने भी दोस्त हमारे साथ रेगुलर जुड़ते हैं न आप सभी लोग का मैं वेलकम कर रहा हूं और जिनका मैं नहीं कर पा रहा हूं तो प्लिस आप नराज मत होईएगा और एंसर दिने का प्रयास करते दिए ठीक है जी और कुछ लोग के देखिया एंसर भी आ रहे हैं कुछ लोगों के एंसर भी आना सुरू हो रहे हैं तो question यह किया है they will have abused us चलिए question नम्मर टू ले लिजिए गीता विल हैब गीता विल हैब संग और सॉंग गीता विल हैब संग और सॉंग इसको भी आपको पैस्य वाईस में चेंज करना है संजु बेटा मोश्ट वेलका में गुड इविनिंग आपका भी लाइप सेसर में जूड़ने के लिए फटाफट एंसर बताइए जितने विलोग लाइप सेसर में जूड़ रहे हैं आप सभी से में बस आई और भी को द्यान रखिएगा जब भी आई और भी आगा सैल है बीन का यूज़ कीज़ेगा बाकि कुछ भी आजाए विल है बीन का यूज़ कीज़ेगा और फ्यूचर पर्फेक्ट टेंस में आलेडी वर्व का थर्ड फॉर्म एब्यूज सिंग सेंग संग है न आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम आपको बता दे आज थोड़ी सी लाइड की प्रॉब्लम होने की वज़े से हम आपको आपके साथ लाइब में नहीं आपा रहे लेकिन हां आपकी क्लास हम मिस होने नहीं देंगे इसलिए मैं आप लोग को बीडियों के माध्यम से प एलिस यार यस का कह दीजिए नहीं लग रहा है आप नो का भी कमेंट कर सकते हैं और साथ में वीडियों को लाइक करते हो चलती है चलिए भी या लोग को को से नमर एक और ले लिजिए थर्ड का कि वी कि शैल है वी शैल है व प्लेड गेम्स ले विल हैब एब्यूज अस नेश्ट है गीता विल हैब संग और सॉंग और नेश्ट है वी शैल है प्लेड गेम्स एंसर बताते चलिए सभी लोग जितने भी लोग को लाइब सेसन में जूड़े है ना जी आप सभी से रिक्वेशन के फड़ा फट आइंसर बताईए और प्रयास कीजिए कि एंसर आपका सही आ जाए ऑके एंसर को सही बताने का प्रयास कीजिए चलिए अब हम आपको बता दे एंसर देखिए पहला काम हमारा होता क्या है अबजेक्ट इस्ट्रक्टर में ने अबजेक्ट लिखा उसकी अकौर्डिंग वील और सेल को लगाना है हमारा है क्या अस अस किसका होता है वी का चलिए जी हम लिख दिए यहापर वी हो गया और वी आई वी के साथ क्या लेगाना है शेल है है अब है अब है कि वी शैल है ब बीन वर्प का थर्ड फॉर्म क्या दिया है अब यूज्ड अधर कुछ है नहीं बाई देखा क्या होता है हमारा देम वी शैल है बीन एविजड बाई देम और जिनका जिनका यह एंसर आया था बिल्कुल आइंसर आपका सही है चलिए नेश्ट बढ़ते हैं गीता विल हैब संग और सॉंग अधर क्या इसमें ए सॉंग चलिए जह हम लिखते हैं ए शॉंग हो गया इसमें हम विल का प्रय इसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं ठीक है कि नेश्ट है कि वी शैल है प्लेड गेम्स अब जट क्या है हमारा गेम्स इसमें यहां पर सैल लगा है लेकिन अब्जेट के हमारा गेम्स बस आई भी नहीं है नहीं आख मुंद कर हम लगा देंगे विल अब बिन गेम्स बिल है बिन थर्ड फर्म प्ले का हो गया प्लेड बाई वी का हमारा अस और देख दिए यह तीनों कोउस्टन का हमारा एंसर आज जिनका जिनका यह एंसर आया था एंसर आपका बिल्कुल सही आया है चलिए हम बढ़ते हैं निगेटिव की तरफ और निग हमारा इस्ट्रक्चर यह रहा अबजेक्ट विल शैल विल सैल के बाद हम लिखेंगे नौट उसके बाद लिखेंगे हैब बिन यानि आई भी रहेगा तो सैल नौट हैब बिन और बाकि आई भी को छोड़कर कुछ भी आए विल नौट हैब बिन थाड़ पॉम अधर बाई यॉर सब्जेक्ट ठीक है जी दिख रहा है कि फड़ा पर इसकीन सॉट ले लिजेगा इसका और हम आपको देते हैं अब इसका कोश्चन और कोश्चन नौट कर लिजिए I shall I shall not have I shall not have flown a kite change into passive as I shall not have flown a kite ठीक है जी यह हो गया और इसका अब आप कमेंट करके फड़ा फटा एंसर बता आना सुरू कर दीजे और नेक्ट कोश्चन क्या है कि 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 सोनु विल कि सोनु विल कि कि नौट हैब कि कम्प्लीटेड सोनु विल नौट हैब कम्प्लीटेड दा वर्क ठीक है जी इसको भी आपको पी भी में चेंज करना है सोनु विल नौट हैब कम्प्लीटेड दा वर्क चले जी एक कोश्चन और ले लीजे कोश्चन अमद थर्ड क्या करा है वी शैल नौट हैब वी शैल नौट हैब डन वी शैल नौट हैब डन दा वर्क वी शैल नौट हैब डन दा वर्क चले जी नमसकार नमसकार जो भी नए दोस्त हमारे साथ जूड़ है आप सभी लोग कोई बाद फिर से गूड इविनिंग है स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूटूब चैनल टार्गिट वित राज़ पर जूड़िये दोस्तों और जो भी आपको कोईरी हो जो भी कोस्टन्स हो प्लीज पूछते रहिए जो भी प्राब्लम्स हो प्लीज आप सेर जरूप करिए और कुछ भी पूछने हो कोई भी डाउट हो आप प्लेज अपने डाउट को किलियर आप कर लीजिए किसी प्रकार के कोई संद्य मत रखिए और आप सभी से वहाँ फिर से रिक्वेस्ट है कि साथ में बीडियों को लाइक करते हो चलिए लाइक करते हो चलिए शेयर जरूर कीजिए आपके सामने है आई शेल नॉट है फ्लोन अकाइट शोनू विल नॉट हैब कम्प्लिटेर दा वर्क और नेश्ट है कि वी शेल नॉट है डन दा वर्क फटा फटा फट जितने लोग लाइब से समय जुड़े ना फटा फटा एंसर बताईए और यहां मेरे कम मत होते रही आप ज्यादा ज्यादा लोग जुड़िये और जो भी प्रावब्लम से बताते रही है एंसर बताते चलिए पुछ की वटा एंसर बताईए बाते न किया करो आप लोग बाते न करो और एंसर फटा फट देते रही है यह आज थोड़ी लाइट की प्रावब्लम होने के वज़द से आज लाइब क्लास तो नहीं चल पा रहा है लेकिन हाँ विडियों क्लास आपका जरू चल्ला है जिससे आपके class miss नहीं होगी और फिर्स क्लास के बाद हम आप से live में भी जहें बात करेंगे live में हम आपसे बात करेंगे इस class के बाद ठीक आजी तो LIVE में आप जरू जूड़िए गा। ठीक इस क्लास के बाद हम आपको रात को 9 बच के 15 मिनट पर लाइब में हम आपसे बात करने वाले हैं 9 बच के 15 मिनट में आप हमसे लाइब में भी बात कीजिए जुड़िए और पताइए कि आपको क्या प्रॉब्लम्स आया चलिए जी हम भी आपको ऐसे बताते हैं I shall not have flown a kite object क्या है मारा a kite अब काईट ठीक है पहले हम लगाएंगे विल क्योंकि आई भी है नहीं अब जैसे विल लगाने के बाद लगाना क्या है विल से not have been will not have been a kite will not have been third form क्या दिया है flown by I का हो गया यहां पर me a kite will not have been flown by me और जिनका जिनका यह answer आया था ना जी answer आपका बिल्कुल सही है और next है शोनू will not have completed the work object क्या है हमारा the work the work the work हो गया उसके बाद विल नॉट है वह बिन दा वर्क विल नॉट है बिन थर्ड फॉर्म दिया ही है कम्प्लीटेड बाइ सोनू नाम इसलिए नो चेंजेस है न जी इसलिए यह भी चेंजेस नहीं होगा चलिए नेक्ट बरते हैं क्यों को स्टन में वी ऐसे देखें एंसर में इसलिए यहां पर सैल लगाए वी शैल है नॉट है दन दवर्क लेकिन हमारा अब्जट क्या है दावर्क अब्जट हमारा दवर्क दवर्क ऑय वी है नहीं इसलिए हम लगाएंगे वील के नॉट हैब बीन दवर्क विल नॉट हैब इस थर्ड फार्म अले डिज़ दिया है डन है वाइविका हो गया हमारा अस दवर्क विल नॉट हैब क्लास आपको कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है की नहीं अप आप लोग कमेंट करते हैं और हम बढ़ते हैं इंट्रोगेटीब के साथ तो हम आपको दिखाते हैं इंट्रोगेटीब का और यह रहा हमारा एंट्रोगेटीब का यह रहा विल सेल उसके बाद दिखेंगे अपजेक्ट अगर नौट है तो नौट लगाईए नहीं तो अपजेट के बाद have been third form other by your subject ओके ये structure है intro creative का अब हम आपको देते हैं इससे rated example तो example के लिए ready हो जाईए और answer बताने के लिए भी तयार हो जाईए और question हमारा ये है कि will you have will you have written or later will you have written or later इसका answer comment करके बताईए will you have written or later और question number two हम आपको दे रहे हैं shall I not have shall I not have read a story book a story book और ये रहा question mark तो बताईए जी अब इसका answer क्या होगा shall I not have read a story book अब इसका answer मुझे comment करके बताईए कि इसका answer क्या आ रहा है और सभी लोग जो है answer बताने का प्रयास कीजिए जितने लोग भी लोग live session में जुड़े है न जी आप सभी लोग answer बताने का प्रयास कीजिए answer क्या आएगा will you have written a letter question mark shall I not have read a story book answer देते समय interrogation का चिन जरू ध्यान रखिएगा जो आप लोग हमेशा ही गलती करते हो मार्क साफ interrogation का चिन लगाना भूल जाते हो तो बैया मेरे ये गलती मत करना और answer देते चलिए will you have written a letter shall I not have read a story book है न जी तो I hope कि अप्लोट ट्राई कर रहे हो और अगर अभी तक जितने भी दोस्त वीडियों को लाइक करना भूल गए हो क्लास करने की भावनाओं में डूब गए हो तो आप से request अकी बाद तुमासा भावनाओं से बाहर आईए वीडियों को लाइक कीजिए उसके बाद एंसर देना है आप सुरू कर सकते हैं और जो भी दोस्त नए जुड़ रहे हैं पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं न जी तो आप से request है कि प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और description में मैंने अपना mobile नमबर भी दे रखा है तो आप हमारे mobile नमबर से जुड़ी है WhatsApp ग्रूप से जुड़ी है फिर हम आपको अपने तार्गरित राज के परिवार में फैमिली में हम आपको मेंबर जरू बनाएंगे तो देखिए कुछ friends के answer भी आ रहे हैं और मैं आप लोग के comment के comment के answer को भी बता रहा हूं message के द्वारा मैं आपको फिर से बता दूँ कि ये वीडियो चल रहा है live class नहीं है वीडियो प्रिमार है हाँ लेकिन मैं आप लोग के message को class को regularly जो है मैं आपको check कर रहा हूं आप क्या answer दे रहे हो क्या नहीं क्या बाते कर रहे हैं मैं सारी comments सारे message को मैं आपके read कर रहा हूं ओके तो चलिए अब इसका answer देख लिया जाए क्या है answer है will you have written a letter जैखे अब जोट a letter है इसके साथ भी हम will कहीं पर्योग करेंगे will a letter not है नहीं इसरे लगाएंगे have been will a letter have been third form write wrote written already आपको दिया ही है written by you का you last question mark तो will a letter have been written by you जिनका भी answer आया था बिल्कुत सही है अब हम बढ़ते हैं next question की तरब shall I not have read a storybook object क्या है a storybook और question में आई था यहाँ पर sell है लेकिन object क्या है a storybook तो इसके साथ हम use करेंगे will will a storybook यह storybook पूरा object है इसलिए will a storybook question में not है तो object के बाद not तब हम जोड़ेंगे have been will a story book not have been third form ready होता है by I का हो गया me और last में question mark और question mark अगर आप नहीं लगाते हो तो आपका और कितने लोगों को आज का यह class पसंद आया हो फटा फट कमेंट काके बताईए और पहली बार जुड़े हो तो चैनल को subscribe कीजेगा और वीडियो को अगर like नहीं की हो तो please भीया मेरे आपसे request लाइक के जरू कीजे और share अपने friend circle में जरू कीजेगा ठीक है तो यदि आपक 9 बच के 15 पीम पे मैं आप लोग से live में बात कर रहा हूं तो please आप वहां भी हमारे साथ जरू जूड़िएगा ओके students तो चलिए भाई फिर से फटा फट कमेंट कीजिए कि class कैसा लगा है और अपनी राय मुझे जरूर देते रहिएगा तो आज चले शूड़िए बस इतना ही मिलते है नेश्ट दे आई होग कि अगर सब कुछ अच्छा रहा तो अपनों live में जरू चलेंगे स्मार्ट अगर नहीं तो ऐसे आपको वीडियो मिलेगा फिर कल भी तो अभी तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग गुड नाइट जय हिंद जय भारत